हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? स्वागत है आपका Archana Ka Veg Kitchen में। आज हम बनाएंगे शाही मटर पुलाव। इसके लिए हमने दो कटोरी बासमती चावल ले लिया है। इसको अच्छे से साफ़ करके हम इसको 10 मिनट के लिए भिगो देंगे। फिर इसके बाद 250 ग्राम हमने यह पनीर ली है, इसको काट लिया है। इसको हल्का फ्राई करेंगे, देसी घी डालेंगे, से चार चम्मच डालेंगे। इसके बाद में हल्का फ्राई करेंगे पनीर को, हल्का फ्राई सारे पनीर हम कर लेंगे एक साथ। ये देखिए फ्राई हो रहे हैं, बढ़िया सा कलर आ रहा। अब इसको हम निकाल लेंगे सारे पनीर। अब उसी घी में हम जो है ये जो दो से चार चम्मच हमारे काजू हैं, अब ये काजू को भी वो पैन में हल्का रोस्ट करेंगे। ये देखिए बढ़िया से कलर आए, इनको निकाल लेंगे। अब इसको छौंकने के लिए इसमें जो खड़े मसाले हैं, दालचीनी, लौंग, छोटी इलायची, बड़ी इलायची, तेज़ पत्ता, इसको हम डालेंगे। हमारे चावल भी फूल गए हैं। तीन से चार चम्मच देसी घी डालेंगे। इसमें हम जो एक छोटी, एक बड़ी इलायची, तेज़ पत्ते, दालचीनी और लौंग हमारी चार हैं, ये सब डाल के अच्छे से फ्राई करेंगे। अब ये जो फ्रोज़न मटर थे इनको भी हमने घी में, एक चम्मच घी में फ्राई कर लिया है। ये देखिए ये भी फ्राई हो गए हैं हल्के से। ये जो चावल हमारे भीगे हुए थे उनको भी डाल के अच्छे से धीरे धीरे मिलाएंगे, क्योंकि ये चावल टूट भी सकते हैं। बहुत ही धीरे धीरे मिलाएंगे। हमारे मटर भी वो डाल देंगे। ये देखिए अब इसको कलर के लिए थोड़ा सा कश्मीरी मिर्च डालेंगे, हल्का सा गरम मसाला डालेंगे, इसमें पानी डालेंगे। पानी थोड़ा सा ही डालेंगे इसमें, ऊपर तक हो बस थोड़ा सा। दो से तीन कटोरी हमने पानी डाली है। नमक डालेंगे थोड़ा सा, धीरे से मिला के दो से तीन मिनट के लिए इसको ढकेंगे हम अभी। इसके बाद देखेंगे फिर इसमें जो है हमारी फ्राई हल्की नींबू भी डाल देंगे थोड़ा सा, इससे जो है चावल पूरा खिला खिला बनेगा। और इसमें फ्राई रोस्ट किए हुए काजू और पनीर भी डाल देंगे। ये देखिए धीरे से मिला के अब इसको हम चार से पाँच मिनट के लिए ढकेंगे लो फ्लेम पे। ये देखिए बढ़िया से पके हैं चावल, खिले खिले। ये देखिए धीरे से देख निकालिए इनको।
अब हम इसको प्लेट में निकाल लेंगे। ये देखिए बढ़िया सा खिला खिला ये निकल चुका प्लेट में। आप भी बनाइए, सबको खिलाइए। और वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो कैसा लगा आप कमेंट ज़रूर करिए, लाइक करिए, हो सके तो सब्सक्राइब करिए। सब्सक्राइब करेंगे तो बहुत बहुत धन्यवाद। ठीक है, गुड बाय, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए।